सो हे गाइस और वेलकम बैक तो माई चैनल वंस अगेन गाइस और भाई आज हम करने जा रहे हैं कुछ बहुत इंट्रेस्टिंग कुछ बहुत ही टेकी बोल सकते हो एंड उस चीज का नाम है आज हम रिव्यू करेंगे एंड की आरेक्स सिक्स थाउजन सीरीज बट मैं आप लोगों से वीडियो शुरू करने से पहले दो तिन छोटे-छोटे चीजों को लेके बात करना चाहता हूं पहला चीज है कि गाइस फाइनली हम लोगों का जो चैनल जो था अंकन गेमिंग इस नाउओ ऑफिशियली इंज और इस चैनल के उपर हम लोग गेमिंग एंड टेक रिलेटेड दोनों वीडियो जालने वाले तो गेट रेडी एंड गेट गियर्ड अप बट इसका अलावा एक दूसरा न्यूस है वो न्यूस यह है कि हम लोगों ने एक निया चैनल खुला है जो कि एक कल्चुरल बेस च इंट्रेस्टेड हो या एक्स्ट्रा गाना या न्यूस में इंट्रेस्टेड हो तो डिस्क्रिप्शन पे आपको उस चैनल की लिंक मिल जाएगी आप सरूर से जाके एक बाद चेक आउट कीजिए अभी उसके वीडियो नहीं है बट पहला वीडियो जो हम डालने वाले वह वैलू फॉर मनी है भी या नहीं यह हम ऐसे टाइम वेस्ट कर रहे है तो गाइस लेट्स केट इंट्व वीडियो तो गाइस यहाँ पर हम आचुके हमारा वीडियो के अंदर यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो वह यह इंद ऑफिशियल पेज आफ एमडी ग्राफिक कार और यहाँ पर आप देख सकते हो और एक 6,000 सीरिस ग्राफिक काड लिखा हुआ है यहाँ पर मैं बता दूं मोसली इन लोगों ने तीन ग्राफिक काड का अनॉंस्मेंट किया पहला है रेडन और एक्स 6900 XT और एक्स 6800 XT और एक्स 6800 मैं यहाँ पर आपको कंपेरिशन बता गया है और आट एक्स 6800 XT को अट एक्स 30 80 के साथ कंपेर करने के लिए और एक्स 6800 को आट एक्स 3070 के साथ कंपेर करने के लिए तो यहाँ पर आपको जो भी इनिट्रों बेंचमार्क्स देखने को मिल रहा है यह 4-4 के हाल्टराख पे डाला गया और यह गिएस 5 का डारेक् आपको इसका specifications का comparison दिखा देता हूँ जिससे कि आप लोगों थोड़ा और clear हो जाएगा कि क्या scene चल रहा है यहाँ पर हर एक जो भी है वो हर कोई 6000 series का family में से है और मैं एक और चीज़ बता दू आर्टी आरेक सिक्स टी नाइन हंड्रेड एकस टी आर्टी एकस 3090 से 500 डॉलर क कम के price point में release किया जा रहा है जो की काफी ज्यादा amazing है भाई इतना कम price point में आप लोगों अगर 4K या 8K पे gaming करना था ना तो मेरे को नहीं लगता कि इससे बहतर आपके पास कोई deal मिलने वाला है यह एक ultimate deal है जो कि अगर आपके पास उतना पैसा है तो इसके साथ जाओ और ब आपकी इसका बाकी बात किया लिया जाए तो यहां पे power pin connector दोनों में 182 यानि 16 पीन का power connector आपको देखने को मिलने वाला है और इसका अलावा अगर आप boost frequency का बात करें तो 6900 XT 2250 MHz पे जाने वाला है और दूसरे भी 6800 XT पे भी सेम है बट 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 यहां पे हमारे पास ज यह आपको note करना चाहिए यह point and game frequency अगर आप देखे gaming जो gaming course होने वाला है वह 2015 MHz पे जाने वाला है 6900 XT के लिए and 6800 XT के लिए भी सेम है बट 6800 के लिए 1815 MHz सक जाने वाला है बट ठीक है मेरे को उतना भी खराप नहीं लगा चीज़े इसका अलावा अगर टेरा फ्लोस के पीड का टेरा फ्लोस देखने को मिलने वाला है 6800 XT पे आपको 41.47 टेरा फ्लोब सकने को मिलने वाला है and 6800 पे आपको 32.33 टेरा फ्लोस देखने को मिल जाने माला है तो यह था कुछ basic हमारा स्पेसिफिकेशन इसके लिए जो आपको GPU पावर मिलने वाला है वो है 300 watt की and RX 6800 पे 250W की बागी अगर आप PSU का या पाउर सप्लाई का बात करें तो यहां पे आपको 850W की मिनिमम पाउर सप्लाई चाहिए होगा 6900XT के लिए 6800XT के लिए 750W का एंड 6800 के लिए के लिए 650W का इंफिनिट केश होने वाला है 6900XT में 128 MB का 6800XT में 128 MB का एंड 6800 पे भी 128 MB का अगर आप मेमरी स्पीड बोला जाए तो हर कोई 16GB PS का स्पीड में चल रहा है यानि की GDDR6X का मेमरी इन लोगों ने परश्यूद नहीं किया है ओनली GDDR6 है भाई एंड मेमरी बैंडविट का बात किया जाए तो यहां पर यह 512GB PS का स्पीड में चलने वाला है यहां पर आपको 4K का सब HDMI 4K का सपोर्ट हर एक में देखनों को मिलेगा इसका लगा इसका लगा 4K H264 अब को फूस्ति का अगर अग्शेम आपको पता होना चाहिए तो उन लोग के लिए बी यह ऑंकसा लिए हटा लगा कि इसका HDMI का बात किया जाए तो हर एक slot 2.1 HDMI slot पे बेस होने वाला है जो कि आपको seamless experience देने वाला है अभी मैं आपको कुछ game के हिसाब से comparison दिखाने वाला हूँ जो कि मेरे हिसाब से insane है भाई insane अच्छा मैं यहां पर आपको test bench में mention करने वाला हूँ पहले हम देखते है Battlefield 5 का यह होगा 4K resolution अल्ट्रा पे यहां पर हम यूज़ कर रहें CPU पर राइजन 9 5900 X system memory है 16 GB का DDR4 RAM जो की 3200 MHz पर clocked किया गया है यहां पर आपको motherboard देखते को भी लाए एक्स 50 reference platform है यह और OS है आपका wind 10 pro OS तो Radeon driver है और जीप फोर्स का driver version वे आपको mention कर दिया गया है तो यहां पर हम comparison को शुरू करते हैं यह आपको 4K resolution का देखने को मिल रहा है भाई 4K याद रखना यह 4K resolution है AMD का जो कि आर एक 6900 XT है जो कि 16GB variant है वहां पर आपको इस configuration में 120.5 का FPS देखने को मिल जाता है फिर 6800 XT पर वहीं पर आपको 113.1 FPS निकालके देपाता है यह constantly जहां पर आपको जी फोर्स आर्टी एक्स 3090 जो कि 24GB वाला वेरियंट है यह आद रखना 24GB वाला वेरियंट है यह वह भी आपको आरेक 6800 XT से थोड़ा सा कम वैल्यू ओफर कर रहे है जो कि आराउंड 110.7 FPS के उपर बेस है फिर अगर आप देखें यह जी फोर्स आर्टी एक्स 3080 का फाउंडर्स एडिशन जो है जो कहीं न कहीं हर चीजों से थोड़ा फीका पट रहा है जो कि 101 FPS तक ही पहुच पा रही है और वहीं आप बात करेंगे कि आर एक 6800 जोगी एक्चुली में 2070 अरे यार क्या बोल रहा हूं 3070 पर जाना के लिए बेस किया गया है उस पे 98.1 FPS का आपको एवरेज देखने को मिल जाता है मैं बता दू यह 4K resolution है याद रखना 4K resolution है और भाई एक और बात है मैं यह जो उल्टासीदा बोल रहा हूं ना बीच बीच में उसको थोड़ा सा नजर अंदास करते हैं ठीक है इसके अलावा अगर आप 2K resolution पर देखे तो आपको तो भाई मज़े ही मज़े है जैए हो तो के resolution पर आपको 6900XT 200 प्लस fps तक ले जाने का capability रख रहा है वह भी बैटल फिल्ट फाइव जैसे गेम में तो आप समझी पारे होगे कि कहीं जहां भी आप देखोगे तो यह तो भाई एंवीडिया को एकदम खुल्याम बीट कर रहे हैं बट यह याद लगना यह टेस्टि आपको 5000 के साथ जाना चाहिए अगर आपके पास budget है तो 6000 सीरीज के साथ भी आपको जाना चाहिए और अगर आपको थोड़ा बहुत द्रॉप देखने को मिलेगा और अगर आपको बजिट टाइट है तो में भी आप इन्वीडिया को कहीं न गई एक खुल्याम बीट कर रह है इस बार का इसका जो configuration डाला है एंडी ने और एंडी का यह जो बीट कर रहा है न भाई एकडम खुल्याम बीट कर रहे हैं क्योंकि आपको दिखाई दिया हमने एफ पिस कहां से कहां पहुंच रहा है डारेक्ट टेक्स 12 पर यह बेस है तो गाइस यही मतलब हमारा conclusion तो य 90 और फिर i9 कोर i9 पर बेस्ट होगा तो भाई रुख जाओ रुख ठंड पक्रो भाई AMD का ryzen 9 5900 X ले लो एक कार्ड और उसके साथ आप एक RX 6900 XT 16 GB लेलो एकदम मखन gaming करवाएगा आपको 4K resolution तक लेके जाएगा और मैं बता देता हूं यह कार्ड ना आपको बहुत बहुत आसानी से 8K पर 60 FPS पर गेविंग कराने का capability रखता है तो भाई अगर आपके पास 8K TV या monitor TV तो भाई मती लो अगर उतना अच्छा नहीं है तो monitor अगर अगर आपके पास है तो ज़रूर जा सकते हो भाई बहुत अच्छा performance मिलेगा तो भाई यही है comparison अब बाकिया आप पे है भाई यह कुछ छोटा मोटा comparison था हमारा AMD के साथ मिलकर जो वीडियो था तो गाई यही तक था आज का comparison अगर अच्छा लगा है तो ज़रूर लाइक ठोकना और अगर आप चैनल पे नहीं हो तो subscribe ज़रूर ठोकना और भाई यह हमारा पहला वीडियो था कोई भी टेक करने के लिए बहुत मदद करता है और बाकी रही बात कि हमारा वीडियो इस चैनल पर गेमिंग कैसे होने वाला है तो भाई गेमिंग जैसा था वैसे चलता रहेगा बीच-बीच में गेम रिव्यूस का भी एपिसोड आता रहेगा एंड जो लाइस्ट्रीम्स होता था वो भी continued रहने वाला है तो गाइस इसी के साथ साथ हम आज की वीडियो को खतम करते हैं अगर आप फेस्बुक ये इंस्टाग्राम पे हो तो उसका लिंक भी आपको डिस्रिप्शन में मिल जाएगा अगर आप मेरे साथ विकेंड में खेलना चाहते हो या मेरे साथ बात करना च झाहते हैं बात चाहते हो दो बात करते हैं टेधर आपको दो